जियो Cinema पर आज रिलीज हुई है Crackdown सीजन टू, जिसके कास्ट के साथ saas bahu aur betiyaan ने की खास मुलाकात। जाना इस सीजन में क्या कुछ है खास। साथ ही साथ कलाकारों ने अपने किरदार के बारे में बताया। आज हमारे साथ हैं इस वेब सीरीज के director Apoorva Lakhia, actress Sonali Kulkarni, Freddy Daruwala और waluscha D'Souza। तो आइए इन सबसे जानते हैं कि इस वेब सीरीज में क्या कुछ है खास।
एक्चुअली uh, जो फर्स्ट uh, सीज़न जहाँ पे छोड़ा था हमने uh, कि प्लेन मिस होता है, तो second season was a little easier क्योंकि एक हमारे पास सीड uh, था जहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं। तो सेकेंड सीज़न वैसे ही डेवलप करते रहे और फिर जैसे जैसे लिखने में कैरेक्टर्स आए तो we started thinking of those characters and then we started writing according to what those characters would be और वो कैरेक्टर्स कैसे बिहेव करते। और हमारा एक मकसद तो बहुत क्लियर था कि सेकेंड सीज़न फर्स्ट सीज़न से एटलीस्ट दो गुना या तीन गुना बड़ा होना चाहिए, क्योंकि वरना सेकेंड सीज़न करने का फ़ायदा ही नहीं है। तो second season not only action में बड़ा होना चाहिए, पर मेरी स्टार कास्ट भी बड़ी होनी चाहिए, टैलेंटेड स्टार कास्ट चाहिए, बड़ी स्टार कास्ट चाहिए, एक्सपीरियंस स्टार कास्ट चाहिए, और जो मेरी विश लिस्ट में था वो स्टार कास्ट चाहिए, स्पेशली जो मेरे लेफ़्ट पे uh, बैठे हैं। मैं उनका बहुत बड़ा फ़ैन था। जब मैं न्यूयॉर्क में था तब मिशन कश्मीर uh, uh, का प्रीमियर हुआ था और तब मैं असिस्टेंट डायरेक्टर था, और सडनली बॉलरूम का दरवाज़ा खुला और तीन बड़े बॉडीगार्ड आए और बीच में मैम आई थी। तो मुझे याद है वो दिन, New York Marriott hotel, Times Square, twenty-one, twenty-two years ago. So you know what I'm saying, there's always been uh, एक फिल्म मेकर के दिमाग में हमेशा एक एक्टर होता है जिसके साथ वो काम करना चाहते हैं, और मैं बहुत फॉर्चुनेट रहा कि जिसके साथ भी मुझे ये शो में काम करना था, जिसको भी ये शो में नया लाना था, उन्होंने मना नहीं किया। वलूशा को तो आप सब जानते हैं, वो गरीम, गरिमा कालरा का कैरेक्टर है जो एक बहुत ही सिंपल और दुखी हाउसवाइफ थी, लेकिन सबकी वाट लगा दी सीज़न वन में। तो इसमें एकदम ऑपोजिट है, टाइग्रेस है, सबको मार धाड़ करके आगे बढ़ती है। अ, सोनाली मैम है जो अ, एक रॉ चीफ का किरदार निभा रही है, जो, अ, जो फेलियर में बिलीव नहीं करती, और उन वो जब पोजीशन लेती है तो उनका एक ही मकसद है कि will you work on my orders और you will not work at all. तो ये उनकी पूरी है, तो ये कंट्रोल लेती है। और द अदर थिंग इज़ के uh, उनकी पर्सनैलिटी हमने सोच के ऐसे की है कि वो सारी में ऑर्डर्स uh, देती है, works uh, among men who are agents, who are field agents, जो एड्रेनलिन पंपिंग जॉब है उनका, फिर भी ये उनको कंट्रोल करती है और उनका एक ही मकसद है कि उनको एरोप्लेन वापस लाना है और जो फेलियर्स हुए हैं उनको एलिमिनेट करना है। और फ्रेडी का कैरेक्टर है अबू खलील, जो uh, एक नया कैरेक्टर है पूरा, जो uh, मैं बहुत कुछ इनके कैरेक्टर के बाद uh, के बारे में रिवील नहीं करना चाहता, लेकिन it's a larger than life character. It's you know what you say in film that your hero is only as good as your villain, correct? अगर विलन नहीं होगा तो हीरोइज्म करने का चांस ही नहीं मिलता है। तो हीरो जित विलन को जितना बड़ा बनाओगे बाकी सब हीरोइज्म कर पाते हैं। तो ये वो है जो हमारा बहुत बड़ा विलन है, जिसके वजह से बाकी सब लोग अपनी हीरोइज्म कर पाते हैं।
हमारे शो के जो कास्टिंग डायरेक्टर हैं कुणाल शाह, उनका जब फ़ोन आया था कि, अ, Apoorva sir wants to meet you, I was thrilled, क्योंकि जैसे मैंने पहले भी बोला कि, अ, अपूर्वा की हमने फिल्में देखी हैं,
एक minute, you can't call me sir यार।
नहीं मतलब ऑडियंस के लिए you are calling me ma'am तो छोड़ देते हैं,
She can't call me sir.
तो मतलब वो we will let us drop that, No no no, हाँ लेकिन हम सर और मैम अभी ड्रॉप करते हैं, प्रॉमिस।
You have to call me Apu.
तो, अ, जब ये मैंने सुना कि, अ, अ, Apoorva wants to meet me and he wants to narrate a new character, uh, of, uh, Crackdown season 2, तो क्रैकडाउन तो हमने देखी थी एंड, uh, मैं खुद बहुत, मतलब मेरा वो जॉनर नहीं है, मैं खुद ज़्यादा एक्शन या हॉरर नहीं देखती हूँ, लेकिन क्रैकडाउन के सारे एपिसोड, सारे सीन्स मैंने देखे थे और कभी ये सोचा नहीं था कि इसके सीज़न 2 में मैं हो सकती हूँ। और, अ, पहली बार हमारी जब मीटिंग हुई और मैंने मेरा किरदार सुना, तो एक तो एज एन एक्टर मुझे बहुत अच्छा लगा कि मैं कितनी फॉर्चुनेट हूँ, मुझे ये मौका मिल रहा है अवंतिका श्रॉफ बनने का। और ऐसा भी नहीं है कि, अ, अपूर्वा ने बोला था कि ये मेरे कास्टिंग डायरेक्टर से उनके जाके उनके सामने एक ऑडिशन दे दो। आजकल बहुत ट्रेंड चल रहा है, कोई भी किसी को भी फ़ोन करके बताता है कि एक ऑडिशन भेज दो, which is very interesting. Uh, but, uh, he had taken it for granted that I can be Avantika Shroff. But I was so excited to listen to the storyline. जिस प्रकार से चिंतन गांधी, चिंतन और राज ने और अपूर्वा ने सीज़न 2 की कहानी लिखी है, आप, आप सोच भी नहीं सकते हो। मुझे वो, वो ऑडियंस जो होती है ना, जो सीन देखते देखते अब ये कैरेक्टर ये बोलेगा, वो ये बोलेगा, वो इमेजिन कर सकते हैं।
इतना सारा ग्लोबल कंटेंट देखने के बाद हम भी थोड़े से होशियार हो गए हैं, स्मार्ट हो गए हैं हम एज एन ऑडियंस। लेकिन मैं ये सोच नहीं सकती थी कि सीज़न टू में इतना कुछ अनफोल्ड होगा और सिर्फ कहानी आगे नहीं जा रही है, हर एक कैरेक्टर अपनी बैक स्टोरी लेके आ रहा है और एक हर एक को मकसद है, हर एक को वजह है कि अवंतिका ऐसी क्यों है। तो मैं बहुत ज़्यादा थ्रिल्ड थी। कभी-कभी लगता है ना कि हर दिन नहीं लगता हम लकी हैं, हर दिन ऐसा लगता है कि अरे यार आज फ़्लाइट पकड़नी है, सात बजे की शिफ्ट है, ये है वो है। लेकिन जिस दिन पता चला कि मैं क्रैकडाउन सीज़न टू का एक हिस्सा बनने वाली हूँ, उस दिन से आज तक हम सब में वही स्पिरिट है और वही टीम स्पिरिट है। और हम चाहते हैं कि ऑडियंस जिस तरीके से उन्होंने सीज़न वन देखा था, प्यार दिया था सीज़न वन को, उसी प्रकार से सीज़न टू का भी स्वागत करें और व्यूअरशिप मिले हमें।
So Apoorva sir calls me, Apu calls me and he says, bro, I got a good character for you, bro. This is going to be your life's most challenging and most fantastic character. And मैं इसे पहले बताना चाहूँगा कि आई वॉज चेजिंग हिम, मैं तो उनको, उनका पीछा करता। मैंने सीज़न वन के टाइम बोला सर प्लीज़ काम दे दीजिए। एंड ही सेड अभी तो नहीं, अभी नेक्स्ट कुछ करूँगा तब बताऊँगा। And he actually comes back, he is a man of his word, you know. And, uh, and जब उन्होंने मुझे एक कैरेक्टर दिया ऐसा अबू खलील, जब मैंने अबू खलील पढ़ा या उन्होंने समझाया, तो देन आई एक्चुअली रियलाइज के he has trust and faith in me. जैसा कि सोकुल ने कहा कि you know it's he is a director जिनको पता है कि मुझे इस इंसान से क्या चाहिए, यू नो। और फिर आपका जॉब यही होता है कि उनके, उनका जो ट्रस्ट और फेथ है उस पर आप बस फॉलो करते जाएं और, और उन्होंने जो मांगा है आपसे वो बस देते जाए। He knows how to get his work done with the actors and with the entire, entire production, to be very honest. ये एक अकेला ऐसा डायरेक्टर है जिन्हें, अ, जिनका इन्वॉल्वमेंट ना ही सिर्फ सेट पर खाने में क्या मेन्यू है उससे लेकर एक एक्टर की लाइन क्या होती है वहाँ तक उनके सारा, that's, that's purely his, uh, experience. तो जब उन्होंने मुझे कहा कि ये करना है तो I was more than happy कि मैं इनका, उनके प्रोजेक्ट इनके साथ करने का, uh, मौका मिल रहा है, काम करने का मौका मिल रहा है और एक ऐसी वेब सीरीज़ जिन्हें, जिसे लोगों ने पसंद किया है उसका एक हिस्सा बन रहा हूँ। So out and out very excited, very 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 excited. And, and, uh, this is beyond the fact that you know I think, uh, uh, ज़िंदगी में आप बहुत काम करते हैं, बहुत सारे लोगों से मिलते हैं और, uh, बहुत कम दफ़ा ऐसा मौका मिलता है या फिर बहुत कम दफ़ा ऐसे, uh, uh, इंसिडेंट्स होते हैं जहाँ पर आप एक प्रोफेशनल के भीतर या उस, उसके अंदर छुपे हुए इंसान से आपकी मुलाकात होती है। So I found a friend, I found a brother, I found a, a confidant, I found somebody who can I pick up the call in the middle of the night and talk to, and that's, that's Apoorva Lakhia for you. Yeah.
So cool. What I want to say is, by the way, that's her pet name, huh? So, so cool. You are so lucky that Apoorva sir <laughs> called you. I had to call him. <laughs> I wasn't so lucky, huh? I had to, I had to call him and say, please, please, I know that you're, uh, you know, there's this series and you're in, you're in the middle of writing it. Can I please meet you? And of course, I met him, and, uh, he just sat there and said, so Waluscha, this character. I said, done. So he said, I have not finished. I said, it's done. <laughs> So I just went into it blindly because I knew I wanted to work with him. Uh, of course, all the work that he has done before, um, I mean, it's incredible. So it was just a great opportunity for me to, uh, work with someone like him. And, you know, the kind of films that he makes, the genre is completely different. Um, so, yeah, I was sold only when he said the character. I was done. It was done. And, uh, it was my OTT debut. And what a dream debut for me because, um, I mean, the audience never expected to see me play a negative character. So in the beginning of this series, there were so many layers to this character. In the beginning, you see me as this, you know, timid housewife, uh, you know, a homemaker and very shy. And suddenly breaking into this negative character who is very saucy, very feisty and fierce. And she moves on to the second season with, uh, so much enthusiasm. Um, so yeah, it was a great opportunity and I'm eternally grateful and thankful. Listen, Garima, uh, with this character, I think all my scenes are fantastic because I get to do action. I get to, um, emote in a way that I don't, uh, I can't express otherwise. Uh, there's a lot of hand-to-hand combat. Uh, I'm using a lot of, uh, different guns, from A K forty-sevens to pistols to, uh, you know, um, a two-shot. So I was excited and I was very thrilled to go on set every day and explore a side uh, perhaps that, you know, I can't normally. So, yeah, um, I mean, there were scenes with, uh, Shreya in season 1, uh, and season 2, which just brings out something in me that's, you know, maybe, maybe pent up. I'm not quite sure, but, um, a side to me that I, I quite enjoy on screen.
मुझे लगता है मेरे साकिब के साथ जो भी सीन्स थे ना, या हेमंत खेर के साथ जो भी सीन्स थे, हर एक के साथ, लेकिन अगर आप पूछ रहे हो तो मैं बताना चाहूँगी कि साकिब के साथ जो भी सीन्स हैं उन सारे सीन्स में बहुत मज़ा है, क्योंकि, अ, एक टेंशन है। साकिब मुझे, अ, सा, साकिब के बॉस कोई और थे सीज़न वन में, और सीज़न वन में उसके सामने मैं हूँ। तो आ, हमारी जो नोक झोंक बड़ा घिसा पिटा वर्ड है, लेकिन हमारे सीन्स जो हैं उसमें जो तंज हैं वो बहुत इंटरेस्टिंग है। और सिमिलरली हेमंत के साथ भी मेरे जो सीन्स हैं वो करने में मुझे एज अ वुमन बड़ा एम्पावर्ड लगा, क्योंकि दोनों को मैंने अच्छे जवाब दिए हैं। uh, मेरे डायरेक्टर और राइटर्स ने मेरे लिए बहुत अच्छे अच्छी लाइनें दी हैं। तो you know at times you feel very solid कि you are able to, you can't actually hit people, but words also are strong and you can actually give them back. तो uh, वो बड़ा मज़ा आया। हमारी लाइनें, मुझे लगता है कि वालुशा वाज लकी कि उसके पास गन थे, मेरे पास भी गन थी, लेकिन मेरे पास वर्ड्स बहुत अच्छे हैं जो मैंने गोलाबाजी दारूबाजी की है, वो it is very very interesting.
मेरे ऐसे बहुत सारे सीन्स हैं। एक्चुअली पूरा जो सीज़न मैंने शूट किया वो पूरा ही बहुत मेमोरेबल रहा है, काफ़ी रोमांचक भी रहा है। लेकिन अबू खलील के कैरेक्टर में मुझे अबू खलील के काफ़ी सारे कलर्स हैं, उसमें से एक कलर है जब कुछ अलग चीज़ें होती है। और मुझे याद है वो पुणे में हम लोग शूट कर रहे थे और मैम के साथ, आई मीन सो कूल के साथ हमारा, मेरा पहला सीन था उनके साथ, और वो पूरा जो दिन था वो काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी इंटेंस था। और एक वो कई काम होते हैं जो एक एक्टर को करके बहुत संतोष फील होता है। तो मैं उस दिन I was feeling very great and amazing के आज हम लोगों ने एक बहुत ही अच्छा सीन किया है। सो या
इसमें क्या होता है कि एज ए डायरेक्टर आप जब आप जब इतने टैलेंटेड लोगों को हायर करते हो तो उनके तो सारे सीन अच्छे होते हैं, बट मैं एक अलग लेवल पे जा रहा हूँ और वो है कि हमारे शो में एक और कैरेक्टर है, वो है लोकेशंस। तो आ, मुझे वो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मैं ऐसी जगहों पे शूट करना चाहता हूँ जहाँ मैं गया नहीं हूँ। तो कश्मीर स्नो में बहुत मज़ा आया था, जैसलमेर विंटर में बहुत मज़ा आया था। ये सब ये क्योंकि when you have such talented actors, they are surprising you every day. So that is uh, understood. So sometimes we directors, हम fortunate होते हैं कि हमें पता है कि they are going to surprise you. But, but what happens is that एक माहौल कुर्सी पे नहीं बनता है, उसके पीछे बैकड्रॉप है, इनके बाजू में मैं बैठा हूँ, उनके बाजू में, तो वो एक कलेक्टिव सीन बनता है एंड वो सीन uh, याद आता है uh, इंसान को और एज ए डायरेक्टर मेरे को कि ये एरिया में हमने ये शूट किया था, ये सीन था और बहुत मज़ा आया था। Sun was just setting, it was so beautiful because it was reflecting off ma'am's hair, you know. तो as a director I think that is a turn on. नहीं, करेक्ट है, क्योंकि uh, जैसे विंटर में शूट करना कश्मीर में ऐसा आसान नहीं होता है, क्योंकि नहीं फ्रोज़न होता है, वहाँ पे एक्शन करनी है आपको, आपको पानी वाटर स्ट्रीम से गुजरना है, माइनस थर्टी डिग्रीज पानी है। फ्रेडी को पता होगा क्योंकि उसका एक सीन था पानी का, तो
और जब सीन नहीं था, because he has fallen in.
हाँ हाँ हाँ, तो फ्रेडी, मैंने एक ड्रोन लिया था, तो ड्रोन के शॉट के बाद सारे एक्टर मेरे पास आए, यार भाई हमें रील्स बनानी है क्योंकि आजकल Instagram is very popular. So I said okay, to be fair सबको मैं ड्रोन एक एक घंटे के लिए देता हूँ। तो वहाँ एक पुराना सा ब्रिज था, आई थिंक हज़ार साल पुराना होगा, जो लग रहा है कि हज़ार साल पुराना है, कभी भी टूट सकता है। तो फ्रेडी ने डिसाइड किया कि उसको रील बनानी है माइनस फाइव डिग्रीज में बेयर चेस्टेड लटक के पुलअप्स करने वहाँ पे, और ड्रोन, और ड्रोन ऐसे ऐसे आएगा पानी से और वो बॉडी दिखा रहे, सिक्स पैक कर रहा है वो। तो आर्मी वाले बहुत थे आ, हमारे लिए, तो उन्होंने बोला भाई मत कर। मैं फ्रेडी बोला नहीं मैं पारसी हूँ, मुझे कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि हम से, हाँ, क्योंकि हम, क्योंकि हम पाँच छः ही है बाकी, तो मैं तो प्रूव करूँगा कि वी आर स्ट्रांग। तो वो लटक गया उधर <laughs> और ड्रोन आया और जहाँ पे लटक रहा था वो टूट गया। तो वो ब्रिज से नीचे गिरा सीधा माइनस थर्टी डिग्रीज पानी में, और इतना बड़ा बोल्डर था, लकीली उसको हेड को मिस किया और वो सीधा पानी में गिरा। और उसकी अगर हालत देखते आप तो I thought he was gonna die, he was hyperventilating, he was,
I couldn't stop laughing. <laughs> I was doing my own reel somewhere else.
ये लाइफ में उसको अच्छा लगता है, किसी की, किसी को दर्द होता है तो बहुत हंसती है ये।
No, but, uh, you know the sad part of it. The sad part is of it is not कि ये गिरा है. सैड पार्ट ये था कि जो जिस चीज़ के लिए फुटेज बनाया वो फुटेज ही नहीं आया. जैसे मैं गिरा उसके बाद बोला सर ड्रोन ही नहीं चालू हुआ था, you know, so that was the saddest part of all.
Uh, मैंने पहली बार मेरे नेशन के लिए सर्व किया है तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। हम कितनी बार uh, अनेक इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल्स में जाते हैं, हम इंडिया को रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन uh, जैसे स्पोर्ट्स पीपल के लिए uh, हमारी एंथम बजती है, वैसे हमारे लिए एंथम नहीं बजती है। हमारा तिरंगा ज़रूर होता है, लेकिन uh, वो जो फीलिंग थी मुझमें कि मुझे मेरे देश के लिए कुछ करना है, that is thanks to Apoorva, मैं क्रैकडाउन में कर पाई हूँ। I work for our nation in this show.
I think मेरे लिए सबसे uh, अच्छी बात यह है कि आई वाज फॉर्चुनेट कि मेरे को ऐसी टैलेंट के साथ काम करने मिला, एंड And you know also studio ने काफ़ी सपोर्ट किया, बजट अच्छा दिया कि हम दिखा सके कि हम एक्चुअली एक्शन शो बना रहे हैं, तो एक्शन के लिए थोड़ा पैसा लगता है। तो studio was also very supportive and it was overall a fantastic experience. I have nothing to complain about. In fact I am मैं काफ़ी खुश हूँ यहाँ।
So the one thing I learned is to work with directors <laughs> such as Apoorva <laughs> in the future, um, because not only did they give you such amazing, feisty characters, they make you also look good. So.
Please watch Crackdown 2 on Jio Cinema. 25 तारीख को 2 एपिसोड रिलीज़ होंगे, उसके बाद हर दिन एक एक एपिसोड और 7 दिन के बाद पूरा शो रिलीज़ होगा फॉर फ्री। कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। प्लीज़ देखिए, मज़ा आएगा और हमें ज़रूर बताइए कि आपको कैसा लगा। Thank you so much.
Mumbai से प्रीति रानी के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।